नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नीतीश की शराबबंदी की खुली पोल, Bihar के Gopalganj में जहरीली शराब से अब तक तेरह की मौत, डीएम ने कहा दूसरी वजहों से हुई मौत। यूपी में मुलायम परिवार में झगड़ा बढ़ा, कैबिनेट की बैठक में शामिल नहीं हुए शिवपाल। मुलायम की हरी झंडी के बावजूद सीएम अखिलेश ने किया कौमी एकता दल के विलय का विरोध। अब भारत से अच्छे रिश्ते चाहता है चीन, पाक अधिकृत कश्मीर पर बदला सुर, कश्मीर मुद्दे को बताया भारत पाक का आपसी मुद्दा, खुद सुलझाने की दी सलाह। केंद्रीय मंत्री की पत्नी को जान से मारने की धमकी, ब्लैकमेल ने मांगे दो करोड़, दिल्ली के तुगलक रोड थाना में केस दर्ज, पुलिस ने मामले पर साधी चुप्पी। और Bihar में गंगा उफान पर, भागलपुर में सौ से ज्यादा गांव बाढ़ के पानी से घिरे, पानी में डूबने से दो बच्चों की मौत, कटाव के कारण दर्जनों गांवों का सड़क संपर्क कटा। Bihar के Gopalganj में कथित तौर पर जहरीली शराब पीने से मरने वालों की संख्या बढ़कर तेरह हो गई है। बुधवार सुबह तक बीते बारह घंटों में आठ लोगों ने इलाज के दौरान अस्पताल में दम तोड़ा है। हालांकि प्रशासन का दावा है कि ये मौतें शराब से नहीं बल्कि बीमारी से हुई है। मारे गए लोगों की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आनी अभी बाकी है। इस घटना के बाद से ही बीजेपी ने Bihar सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। बीजेपी ने आरोप लगाया है राज्य में सरकार की शराबबंदी के कारण अवैध शराब कारोबार धड़ल्ले से फल फूल रहा है। Bihar में अप्रैल महीने में नीतीश कुमार की सरकार ने पूर्ण शराबबंदी की घोषणा की। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के मुखिया मुलायम सिंह यादव के परिवार में झगड़ा बढ़ता जा रहा है। आज यूपी कैबिनेट की बैठक में नाराज शिवपाल सिंह यादव शामिल नहीं हुए। सूत्रों के हवाले से ऐसी खबर आ रही है कि मुलायम सिंह यादव की हरी झंडी के बावजूद अखिलेश यादव ने कौमी एकता दल के सपा में विलय का विरोध किया है, जबकि शिवपाल ये विलय चाहते हैं। कैबिनेट की बैठक के बाद अखिलेश यादव ने कहा कि समाजवादी पार्टी चुनाव के बाद एक बार फिर प्रदेश में सरकार बनाएगी। इस मौके पर उन्होंने ये घोषणा भी की कि इलाहाबाद में मेट्रो ट्रेन चलेगी। केंद्रीय मंत्री की पत्नी को जान से मारने की धमकी देने और ब्लैकमेल करने के आरोप में बुधवार को दिल्ली के तुगलकाबाद रोड पुलिस स्टेशन में केस दर्ज कर लिया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक एक शख्स केंद्रीय मंत्री की पत्नी से दो करोड़ रुपए की मांग कर रहा था। यही नहीं, उसने उन्हें ये भी धमकी दी कि यदि वो ऐसा नहीं करती है तो उसे इसकी कीमत अपनी जान देकर चुकानी होगी। आरोपी मंत्री की पत्नी को निजी बातों की रिकॉर्डिंग सार्वजनिक करने की धमकी देकर उन्हें ब्लैकमेल कर रहा है। तुगलक रोड थाना पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। मामला हाई प्रोफाइल होने के कारण इलाके के आला पुलिस अधिकारी इस और कुछ भी बोलने को तैयार नहीं हैं।
न्यूनतम मजदूरी बढ़ाने के अरविंद केजरीवाल के ऐलान पर आपके ट्रेड विंग बागी हो गया है। ट्रेड विंग के संयोजक ब्रजेश गोयल ने कहा कि वे पार्टी के फैसले के खिलाफ उद्योगों और व्यापारियों के साथ खड़े हैं। उन्होंने अरविंद केजरीवाल के फैसले पर चिंता जताई। इतना ही नहीं, उद्योगपतियों की तरफ से धमकी दी गई है कि अगर न्यूनतम मजदूरी की दरें बढ़ाई गई तो वे लोग आम आदमी पार्टी को दिल्ली की सत्ता से उतार फेंकेंगे। ब्रजेश गोयल बुधवार को व्यापारियों से मिलकर आगे की रणनीति तय करेंगे। अगर दरें लागू की गई तो व्यापारी लोग धरने पर भी बैठ सकते हैं। चीन ने हाल के दिनों में कुछ ऐसे संकेत दिए हैं जिससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि वह भारत के साथ अपने बेहतर रिश्ते चाहता था। वह नहीं चाहता कि दुनिया की दो उभरती महाशक्तियों में तनाव हो। चीन के सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने एक और जहां भारतीय मीडिया पर आपसी संबंधों को कथित रूप से नकारात्मक रूप देने के लिए कोसा था, वहीं उसने कश्मीर पर चीन की नीति में आते बदलाव का संकेत भी दिया है। ग्लोबल टाइम्स से पाकिस्तान के हिस्से वाले कश्मीर का दो बार जिक्र किया गया है और उसे पाक अधिकृत कश्मीर लिखा है, जिसे अब तक वह पाक प्रशासित कश्मीर लिखता बताता रहा है। ग्लोबल टाइम्स ने यह भी लिखा है कि कश्मीर मुद्दा भारत पाकिस्तान का निजी मुद्दा है, जिसे उन्हें खुद सुलझाना है। भागलपुर में गंगा नदी खतरे के निशान को पार कर 26 सेंटीमीटर ऊपर बहने लगी है। इससे जिले के 100 से अधिक गांव बाढ़ की चपेट में आ गया है। सुल्तानगंज में गंगा नदी का जलस्तर इतना बढ़ गया कि घाट तक पहुंचने के लिए बने रास्ते पर भी घुटनों तक पानी भर गया है। इस्माइलपुर प्रखंड में सबसे भयावह स्थिति है। मंगलवार को इस्माइलपुर बाजार के पास तीन बच्चे पानी के तेज बहाव में बह गए, जिनमें एक की मौत हो गई। वहीं ब्रह्मपुर गांव के घरों में इतना पानी घुस गया कि चौकी पर सो रही पांच साल के मासूम की पानी में गिरकर डूबने से मौत हो गई। जिले में अभी रुक रुक कर बारिश हो रही है, जिससे खतरा भी बढ़ता जा रहा है। सबौर प्रखंड की बाबूपुर रजंदीपुर सड़क बाढ़ में पूरी तरह डूब गई, जिससे दर्जनों गांवों का एनएच से संपर्क कट गया। मुलायम को मुख्तार पसंद है, लेकिन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को नहीं। कल से ये संभावना जताई जा रही है कि मुख्तार की पार्टी कौमी एकता दल का समाजवादी पार्टी में विलय हो सकता है। शिवपाल ने इसके लिए मुलायम से हरी झंडी ले ली है, लेकिन सूत्रों की माने तो अखिलेश यादव अब भी राजी नहीं हैं। मुख्तार का ये मामला मुलायम परिवार में मूछ का सवाल बन गया है। नेताजी के इशारे को आदेश बताकर दो दिन से यूपी की राजनीति को अपने आसपास घुमाने वाले शिवपाल यादव के लिए अच्छी खबर नहीं है। मुलायम ने भले ही मुख्तार को लाने के लिए शिवपाल को हरी झंडी दे दी है, लेकिन सूत्र बता रहे हैं कि अखिलेश यादव किसी कीमत पर राजी नहीं है। अखिलेश को अपनी छवि की चिंता है, क्योंकि बाहुबली की बदनामी को साथ लेकर वो चलना नहीं चाहते। महाराष्ट्र के राज्यपाल सी विद्यासागर राव ने मालाबार हिल स्थित राजभवन परिसर में अंग्रेजों के समय का 150 मीटर लंबे एक बंकर का पता लगाया है, जो कई दशकों से बंद पड़ा था। राजभवन के एक अधिकारी ने बताया कि मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने कल देर शाम बंकर का जायजा लिया। राव अपनी पत्नी विनोदा के साथ बंकर देखने गए। इसके बाद राज्यपाल ने इसे संरक्षित करने के लिए विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों से मशवरा करने का अपना इरादा ज़ाहिर किया। राज्यपाल ने बंकर को तब खोलने का निर्देश दिया था जब तीन महीने पहले पुराने लोगों ने उन्हें राजभवन के अंदर एक सुरंग मौजूद होने के बारे में बताया था। अधिकारी ने एक बयान में कहा कि 12 अगस्त को राजभवन में लोक निर्माण विभाग के कर्मचारियों ने बंकर के प्रवेश को बंद करने वाली एक अस्थायी दीवार खोल दी। एक भूमिगत सुरंग की बजाय कई आकार के तेरह कमरों वाली एक पूरी बैरक का पता चला है। जयपुर की हिंगोनिया गौशाला में गायों के दलदल में फंसकर और भूख से मरने की आज तक की खबर पर हंगामा अभी शांत भी नहीं हुआ कि गायों की मौत को लेकर एक और बड़ा खुलासा हुआ है। इस गौशाला में बड़ी संख्या में गायें पॉलीथिन किल ब्लेड, बैटरी, इंजेक्शन और सिक्के खाकर भी मर रही है। लोग गायों को लावारिस छोड़ देते हैं, जहां तहां वो पॉलीथिन के साथ ये सब भी खा लेती है, जिसकी वजह से दम तोड़ रही है। हिंगोनिया गौशाला में गायों के ऑपरेशन में पेट से दर्जनों किले, ब्लेड, सिक्के, मोबाइल बैटरी, पत्थर, जंजीरें, चेन, कोल्ड ड्रिंक्स की बोतल के ढक्कन और इंजेक्शन जैसी चीजें निकलती है। इन चीजों के पेट में होने की वजह से गाय बीमार पड़ जाती है और मर जाती है। इन सबसे ज्यादा खतरनाक पॉलीथिन है। एक तरफ सरकार, एनजीओ और जनता मिलकर गंगा सफाई और गंगा के कायाकल्प का काम करेंगे तो दूसरी ओर जल संसाधन और गंगा पुनर्जीवन मंत्री उमा भारती दो साल तक हर सप्ताह दो या तीन दिन गोमुख से गंगा सागर के बीच गंगा किनारे पदयात्रा करेंगी। भारती का कहना है कि इस तरह कदम दर कदम नापते हुए वो गंगा और गंगा पुत्रों की मुश्किलें आसानी से समझ पाएंगी। तब स्थायी उपाय करना ज्यादा संभव होगा ताकि 2018 में गंगा को फिर से स्वच्छ, निर्मल और अविरल करने का लक्ष्य पा सके, संकल्प साकार हो सके। यानी इसके लिए एक्ट भी बनेगा तो वो जनता की इच्छा के मुताबिक, खासकर गंगा किनारे रहने वाले लोगों की इच्छा के मुताबिक, क्योंकि वो गंगा को सबसे ज्यादा, सबसे बेहतर समझते हैं और संवेदनशील भी है। इस न्यूज़ बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।